आप देख लगें हैं विल्म्स एक्स्प्रेस डॉट कॉम चलता की आवाज सिंग्रॉली में हजारों मज़्दूरों की होई घर बापसी मुल्यदा से हजारों किलोमीटर दू पड़र यात्रा करके मज़्दूर पहुंची वीपियं की सिमावर्ति अजयन्ट चेक पोस्ट पर बैश्वक महामारी कोरोना वाइरस के संक्रमेंट से बचाव के लिए भारत के प्रधानमंत्री मुरेंग्र नोधी में देश्व अप्री लोक्टाउं को बढ़ाने की घोशना की और इससे 17 महीं तक कर दिया इससे उन प्रवासी मजदूरों के माथे की शिकन और बढ़ गई जो लोक्टाउं की वज़ए से देश के अलग-अलग कुनों में फंसेक हुए हैं लोक्टाउं की वज़ए से मालिकों के मजदूरों से दो गर्ज की बूरी बनाते ही सब काम बन इसके साथ ही उन्हें खत्म होते राशन, जोड में कम होते पैसे, भविश्य की रोजी-रोटी, रोजटार और हजारों किलोमीटर दूर रहे रहे अपने घर वालों की भी चिंता सता रही है देश के अलग-अलग हिस्सों से कर ऐसे वीडियो, फोटो और वॉइस में से जा रही हैं, जिसमें प्रवासी मजदूर सबकार से उन्हें अपने घर भीजने की विमति कर रही है दरसन इन मजदूरों के पास ना तो करने के लिए कोई काम है और ना ही खाने के लिए पैसा बचा हुआ है दिनगात काम करने वाले इन मजदूरों को ऐसे खाली बैथने की आदप नहीं है, इसलिए यह मुश्किल और भी बढ़ रही है जानकारों का मानना है कि मजदूरों के लिए यह लोक्टाउन सामाजिक और आर्थिक लड़ाई के साथ सार्थिक मनिवर्द्यानिक लड़ाई भी है जिस प्रकार पिस्तिक्या सामने आ रही है अब मजदूरों को लगने लगा लोक्टाउन पूरे वर्ष चलेगा जिस कारण मजदूरों में हजारों किलोमीटर पेडल भी अपने घरों की ओर प्रस्थान कर रहे हैं मध्यप्रवेश सिंग्रॉली के कल सेटरा मजदूर भी हजारों किलोमीटर देल पेडल यात्रा करके सिंग्रॉली के सिमा पर पहुचे नियोगा से हजारों किलोमीटर दीव दैबल लात्रा करके प्नियोंसों से अधीत मज़्दीर पहुचे लिए पीएंपी सिमावर्तिय जाएंट चेक पोस्ट पर जहां जाएंट पुलिस चोकी प्रभारी महिंद सिंग पटेल अपनी दलबलबा समाज सेवियों के साथ इन मज पुरूं को पंजीवद तरीके से बैठा कर उनके चाइनास्ता का व्यवस्था करते हुए नेदिकल जाज प्रप्रिया पूरा करने के लिए बसों से जिला चिकित साल्य बेरन भीजा गया दन्यूज एक्सप्रेस से प्राजेंद्र अग्रेरी की रिपोर्ट